HELLO ALL, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज की जो हमारी रीडिंग है ये हम करने वाले हैं कि देखेंगे हम आज की इस रीडिंग में कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं, ठीक है, अभी इस वक्त, और क्या-क्या फीलिंग्स हैं, क्या-क्या उनके मन में, उनके दिल में क्या-क्या ख्याल आ रहे हैं आपको लेकर के, ठीक। तो ये हमारी आज का रीडिंग का टॉपिक रहने वाला है, क्या सोच रहे हैं आखिर वो, ठीक है। सो चलो फिर रीडिंग देखते हैं आपकी इस रीडिंग में कि क्या कुछ निकल के आता है, क्या कुछ है, आपके पर्सन क्या कुछ सोच रहे हैं आपको लेकर, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं रीडिंग। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी। जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं उनके पर्सन क्या सोच रहे हैं उनको लेकर प्लीज़ गाइड कीजिए। ओके, प्लीज़ गाइड कीजिए। जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, वैसे ही लेना है आपको। प्लीज़ गाइड कीजिए। एस ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, ठीक है, प्लीज़ गाइड कीजिए। Five of swords, Gemini, Libra, Aquarius, Ace of cups, Cancer, Scorpio, Pisces, devil, hmm, okay, death का कार्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे इतने कार्ड्स आ चुके हैं मेरे पास और मैं ज़्यादा कार्ड्स तो नहीं निकालूंगी, बट मैं कार्ड्स निकाल रही हूँ, ठीक है। और लास्ट में यस नो सेशन भी करेंगे, तो आप लोग बने रहिए मेरे साथ। जिनको यस नो सेशन ज्वाइन करना है, ठीक है, वो लोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे, अ, सेवन ऑफ वैंड्स का कार्ड है, Aries, Leo, Sag, Cancer, Scorpio, Pisces, page of cups का कार्ड। क्या सोच रहे हैं वो? ओके, लास्ट कार्ड मुझे दीजिए, the hanged man, ठीक है। चलो फिर देखते हैं। बॉटम ऑफ द डेक है टेन ऑफ पेंटिकल्स। हो, यहाँ पे ये पर्सन क्या सोच रहे हैं? यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है कि आपके जो पर्सन हैं काफ़ी यहाँ पे हैंग्ड फील कर रहे हैं, यानी कि ये जो पर्सन है बहुत यहाँ पे स्टक फील कर रहे हैं। यहाँ पे मैं देखूँ इनकी करंट फीलिंग में तो आपके जो पर्सन है यहाँ पे कुछ सोच समझ के एक्शन लेने के बारे में थिंकिंग कर रहे हैं, लेकिन ये जो है ना ये आ, सोच करके यहाँ पे स्टक हो जा रहे हैं। यहाँ पे आप दोनों का रिलेशनशिप बहुत स्टक है। आप दोनों इस रिलेशनशिप में या फिर आप जो है इस रिलेशनशिप में पॉजिटिव रिजल्ट का वेट कर रहे हो और वेट करके यहाँ पे स्टक हो, ठीक है। आप अपनी लाइफ में आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, आप जैसा भी है आपका पर्सन उसके लिए वेट कर रहे हो, ठीक। यहाँ पे मुझे ये नज़र आ रहा है आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं। यहाँ पे आपके पर्सन सोच रहे हैं कि ये इस एनर्जी में क्यों है, ये हैंग्ड क्यों है, ये सोच के आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहे हैं, ये पर्सन ये सोच रहे हैं। यहाँ पे ये पर्सन की थिंकिंग देख रहे हो, एस ऑफ सॉर्ड्स, यहाँ पे ये पर्सन आगे बढ़ने के बारे में सोच रहे हैं। डीपली कनेक्शन है ना, डीपली थिंकिंग, यहाँ पे जो चीज़ें हैं जो डाउटफुल है उस चीज़ को ये पर्सन जो है क्लियर करने की चाहत इनकी हो रही है। ये पर्सन उसको क्लियर करने के बारे में सोच रहे हैं। ये पर्सन कुछ ऐसी चीज़ें हैं आप दोनों के रिलेशनशिप में जो कि इनको रियलिटी नहीं पता है, उसको क्लियर करने के बारे में ये पर्सन सोच रहे हैं, ठीक है। उनको क्लियर कर रहे हैं, अपने डाउट्स को क्लियर करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं आपके पर्सन। इनको बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हो रही है, ये पर्सन सोच सोच के परेशान हो रहे हैं। यहाँ पे मैं देखूँ तो ये पर्सन ईगोइस्टिक पर्सन है। यहाँ पे ये पर्सन काफ़ी कहें तो निगेटिव थिंकिंग भी कर रहे हैं। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जैसे कि इनको सेक्सुअल अट्रैक्शन फील हो रहा है आपके लिए। यहाँ पे ये पर्सन फिज़िकल रिलेशन बनाने के बारे में सोच रहे हैं आपके साथ, ठीक है। यहाँ पे ये पर्सन फिज़िकली अट्रैक्ट ज़्यादा होते हैं आपसे जब मिलते हैं तब, ठीक है। ये पर्सन ये सोच रहे हैं, जिस भी पर्सन के बारे में आप ज़्यादा सोच रहे हो और जिस भी पर्सन के बारे में ये रीडिंग जानना चाहते हो उस पर्सन के थिंकिंग में आपको बता रही हूँ, ठीक है। ये पर्सन का मुझे नज़र आ रहा है कि ये पर्सन आपको जो है प्रपोज़ करने के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ये पर्सन प्रपोज़ करने के साथ साथ यहाँ पे ये पर्सन जो है काफ़ी ज़्यादा परेशान भी मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक है। ये प, ये पर्सन अपनी ही परेशानियों में उलझे हुए नज़र आ रहे हैं। ये पर्सन क्यों ये स्टक है, ये पर्सन ये सोचते हुए नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे इस एनर्जी से कैसे बाहर निकले, ये पर्सन ये मुझे सोचते हुए नज़र आ रहे हैं आपके, ठीक है। आप दोनों के बीच में कोई तीसरा पर्सन है, कोई थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है और कोई निगेटिविटी है जिसको क्लियर कैसे किया जाए, क्या किया जाए, इसको क्लियर करने के बारे में ये थिंकिंग करते हुए दिख रहे हैं मुझे। यहाँ पे आ, मुझे आपके लिए ये पर्सन स्टैंड लेते हुए दिख रहे हैं, अपने आप पे सेल्फ कंट्रोल कर रहे हैं ये पर्सन। हो सकता है कि आपके जो पर्सन है आपको सोशल मीडिया के थ्रू मिले होंगे, सोशल मीडिया के थ्रू आपकी और उनकी बातें होती होंगी, ठीक है।
तो यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है कि आपके जो पर्सन हैं यहाँ पे कि एकदम से डीपली थिंकिंग करते हुए नज़र आ रहे हैं और यहाँ मुझे नज़र आ रहा है आपके कार्ड्स में कि आपके जो पर्सन हैं काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड फील कर रहे हैं। ये पर्सन आपके लिए स्टैंड लेने के बारे में सोच रहे हैं। देखो यहाँ पे क्या है कि थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट रही है आप दोनों के बीच में, थर्ड पार्टी का इशू है और थर्ड पार्टी की वजह से आपके पर्सन आपके लिए स्टैंड नहीं ले रहे थे, काफ़ी ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी, है ना, और काफ़ी ज़्यादा आपके पर्सन के माइंड में डाउट्स डाले गए हैं आपके लिए, आपके जो है आप दोनों के रिलेशनशिप के लिए, ठीक है, आप दोनों का फ्यूचर क्या होगा। एक तरीके से देखा जाए तो यहाँ पे मनगढ़ंत कहानियाँ यहाँ पे बहुत आपके पर्सन को सुनाई गई हैं, ठीक है। तो इनके मन में डाउट्स हैं, जिस डाउट को आपके पर्सन को क्लियर करना है और इन, इनको क्लियर करना ज़रूरी भी है, आपके पर्सन को ऐसा फील हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ये नज़र आ रहा है, यहाँ पे कार्ड्स ये बता रहे हैं कि आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे आपको, आप पे नज़रें भी बनाए हुए हैं। देखो यहाँ पे ये पर्सन को ट्रस्ट नहीं है अभी भी, ठीक है, ये पर्सन को ट्रस्ट इश्यूज़ हैं, आप दोनों के बीच में ट्रस्ट इश्यूज़ हैं, ठीक है। तो इस पर्सन को ट्रस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है और इसीलिए ये पर्सन, ठीक है, आप पे नज़रें बनाए हुए हैं। यहाँ पे आप कहाँ बातें कर रहे हो, किससे चैटिंग कर रहे हो, कब तक ऑनलाइन हो, कब तक ऑफलाइन हो, कब से कब ऑनलाइन आ रहे हो, है ना, ये सारी चीज़ें जो है ना नोट कर रहे हैं आपके पर्सन। यहाँ पे ये पर्सन मुझे नज़र आता है कि यहाँ पे ये इन जो डाउट्स हैं, जो ट्रस्ट इश्यूज़ हैं, इनको ख़त्म करने के बारे में भी सोच रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे डेथ का कार्ड है, देखो ये क्लियर तो होना चाहते हैं, इनको जो है क्लियर होना है इस रिलेशनशिप पे जो भी डाउट्स हैं, जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, आखिर क्यों आ रही है, क्या वजह है, ठीक है ना, मेन इशू क्या है, मेन प्रॉब्लम क्या है, वो चीज़ों को देखते हुए आपके पर्सन सोच रहे हैं यहाँ पे क्या आगे बढ़ने के बारे में, यानी कि न्यू बिगनिंग करने के बारे में ये पर्सन सोच रहे हैं, ठीक है। तो मुझे ऐसा कुछ नज़र आ रहा है इनका। और देखते हैं कि और ये क्या सोच रहे हैं, ठीक है, इस कार्ड से देखते हैं। प्लीज़ गाइड मी। जो भी मेरे व्यूअर हैं उनके पर्सन क्या सोच रहे हैं अपने रिलेशनशिप के लिए, प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए। ओके, देखो यहाँ पे वही है कि इस पर्सन को जो है ना समझ में नहीं आ रहा है, क्लियरिटी नहीं है। मैंने कहा ही कि इस पर्सन को जो है ना आपके ऊपर ट्रस्ट इश्यूज़ हैं, ट्रस्ट नहीं है इस पर्सन को। एक तरीके से देखा जाए तो ये पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि मैं किधर को जाऊँ। यहाँ पे ये पर्सन जो है ना, यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे ये पर्सन क्रॉस रोड पे खड़े हैं, इनको समझ में ही नहीं आ रहा है कि किधर को जाए, है ना, किधर जाने से ये सही डायरेक्शन में जाएंगे। इस पर्सन को बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है। ये पर्सन सोच सोच के और ज़्यादा कंफ्यूज हो रहा है। यहाँ पे ये पर्सन की कंफ्यूजन हो ही हो रही है यहाँ पे इनकी थिंकिंग, ठीक है, यहाँ पे इनकी थिंकिंग जो है ना इनको कंफ्यूज कर रही है एकदम से। इनको कोई डायरेक्शन नहीं नज़र नहीं आ रहा है इस रिलेशनशिप में आगे क्या होना है, फ्यूचर में क्या होना है। आप इनको जो है एक्सेप्ट कर पाओगे, नहीं कर पाओगे, क्या होगा, है ना। तो ये पर्सन कंफ्यूज हो रहे हैं। यहाँ पे इस पर्सन को डिसीज़न लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। और कहीं ना कहीं आप भी जो है इसी डिसीज़न पे पहुँचे हो, यानी कि इसी इसी जगह पे खड़े हो, यानी कि आप भी डिसीज़न नहीं ले पा रहे हो कि आपको इस पर्सन को अपनी लाइफ में लेना है फिर से या फिर इनको let go करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है। आप देखते हैं और क्या थिंकिंग हो रही है आपके पर्सन की, प्लीज़ गाइड कीजिए। यहाँ पे देखो कार्ड आया है ऑल that glitters, okay. तो यहाँ पे कुछ ऐसा भी है कि कुछ लोगों के चेहरे ढके हुए हैं, कुछ लोगों ने मास्क पहना हुआ है। आप दोनों के रिलेशनशिप में कुछ लोग ऐसे भी इन्वॉल्व हैं जो आप दोनों के रिलेशनशिप को लेकर के फ़ायदा उठा रहे हैं, जो आप दोनों के कनेक्शन के बीच में आकर के फ़ायदा उठा रहे हैं, ठीक है। आप दोनों के बीच में ट्रस्ट इशूज़ उन्होंने क्रिएट किए है। ट्रस्ट आप दोनों के बीच में पहले बहुत था, आपकी पर्सन आपसे बहुत बात करते थे, लेकिन जो है अब क्या है धीरे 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 करके बातें भी कम हो गई हैं। और यहाँ पे क्या हुआ है, ट्रस्ट इश्यूज़ भी क्रिएट हुए हैं, ट्रस्ट नहीं था, ठीक है, ट्रस्ट नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि आपके पर्सन को यहाँ पे किसी ने भड़काया है, यानी कि कहें तो आपके खिलाफ यहाँ पे इनको मैनिपुलेट किया गया है। यहाँ पे कार्ड्स बताते हैं कि आपके पर्सन को कोई और जो है ना यहाँ पे कोई इनका अपना, ठीक है, इनको ऐसा दिखा रहा है, उसी के बारे में ये पर्सन सोच रहे हैं कि क्या सच है, क्या झूठ है, क्या रियल फेस है, कुछ इनको समझ में नहीं आ रहा है आपके पर्सन को, ठीक है। कौन रियल है या कौन फेक है ये पर्सन बिल्कुल भी नहीं समझ पा रहे हैं, ठीक। यहाँ पे इनकी डिजायर्स बहुत हैं अपने रिलेशनशिप को लेकर के, लेकिन यहाँ पे ये इनकी जो है मुझे नज़र आ रहा है कि बहुत ड्रामा चल रहा है इनकी इनकी लाइफ में जो है ना बहुत ज़्यादा ड्रामा चल रहा है। यहाँ पे मुझे कुछ ऐसा ही नज़र आ रहा है, कुछ छुपी हुई चीज़ें हैं जिसको ये पर्सन जानने की कोशिश कर रहे हैं, उसको निकालने की कोशिश कर रहे हैं, उसके बारे में सोच रहे हैं। मैंने पहले भी कहा कि आप दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, ठीक है। तो वही है, मिसअंडरस्टैंडिंग्स आपके पर्सन क्लियर करने के बारे में सोच रहे हैं, कैसे मिसअंडरस्टैंडिंग को क्रिएट करें, ख़त्म करें और कैसे क्या हो, इसके पीछे सच क्या है, सच जानने के लिए उत्सुक हैं आपके पर्सन, ठीक है ना। और कहीं ना कहीं आप भी वेट कर रहे हो, ईश्वर के ऊपर भरोसा करके चल रहे हो, ठीक है। ओके, सो ज़्यादा कार्ड से प्लीज़ गाइड कीजिए। ओके, राउंड एंड राउंड, ठीक है। तो यहाँ पे जो कार्ड्स है बता रहे हैं कि आपके जो पर्सन है राउंड एंड राउंड, यानी कि घूम फिर के चीज़ें क्या आ रही हैं, इनको वही चीज़ें आ रही हैं, यानी कि इनको बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है क्या करें क्या नहीं करें, है ना। तो यहाँ पे ये है। और यहाँ पे नंबर ट्वेंटी फाइव आपका एज हो सकता है, ठीक है। नंबर ट्वेंटी फाइव आपका एज हो सकता है, आप लोग नंबर भी देखना। मैं इस कार्ड का भी नंबर थर्टीन है, नंबर सिक्सटीन है, तो थर्टीन तो एज खैर नहीं होगी, सिक्सटीन भी नहीं होगी, लेकिन एज गैप आप दोनों के बीच में इतना का हो सकता है, या फिर डेट ऑफ बर्थ हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये है, मुझे यहाँ पे यही नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन इन, इन सारे साइकिल को कंप्लीट करते हुए कंप्लीट कैसे करना है, ठीक है, उसके बारे में ये पर्सन सोच रहे हैं। देखो इनको ट्रस्ट तो है कि आप दोनों का रियूनियन होगा, आप दोनों का कनेक्शन बंधेगा, ठीक है, लेकिन ये क्या है कि ये जो चीज़ें कर रहे हैं, ठीक है, इनके पास जो ये अपना डाउट क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं अपने रिलेशनशिप में, ये घूम फिर के फिर वहीं पे आ जा रहे हैं, यानी कि इनकी जो कन्फ्यूज़न है अभी दूर नहीं हुई है, वरना ये क्रॉस रोड पे खड़े नहीं होते, है ना। तो यहाँ पे मुझे ये है, ये नज़र आ रहा है। और यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि ये पर्सन बार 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 आपके बारे में ही थिंकिंग कर रहे हैं, बार बार आपके बारे में ये कितना भी कंट्रोल कर रहे हैं कि मैं ना सोचूं, लेकिन ये पर्सन बार बार आपके बारे में ना चाह करके भी थिंकिंग कर रहे हैं। यहाँ पे आपके बारे में ख्याल आ ही जा रहा है इनको दिन भर में, है ना। तो यहाँ पे ये कार्ड्स मुझे बता रहे हैं आपके जो पर्सन हैं काफ़ी ज़्यादा आपके बारे में डीप थिंकिंग कर रहे हैं, ठीक। तो यहाँ पे मुझे ये नज़र आ रहा है आपको लेकर के, ठीक है, अपने रिलेशनशिप को लेकर के, ठीक है। काफ़ी डीप थिंकिंग है, इंतज़ार करो, जो होगा बेहतर होगा, क्योंकि यहाँ पे मुझे बेहतर ही नज़र आ रही है आपके रिलेशनशिप में। ये साइकिल है जो कि कंप्लीट होना है और कंप्लीट हो जाएगा, आप दोनों फिर से इस रिलेशनशिप में आ जाओगे, है ना। तो थोड़ा सा पेशेंस रखो, ठीक है। ओके, तो चलो फिर यस नो सेशन करते हैं। आंखें बंद करो, अपने मन में एक क्वेश्चन पूछो और क्वेश्चन पूछ करके इस डेक से मैं आंसर निकालती हूँ। देखते हैं कि आपके मन में जो भी क्वेश्चन है, जो भी क्वेश्चन है उसका यस और नो क्या आंसर आता है। तो चलो फिर रीडिंग देखते हैं। प्लीज़ गाइड कीजिए, जो भी मेरे व्यूवर्स देख रहे हैं उनके मन में जो भी प्रश्न चल रहा है उसके लिए क्या आंसर देना चाहेंगे आप।
Okay, so two cards हैं, मैं नहीं ले रही हूँ, देखते हैं कि क्या कार्ड्स आते हैं, येस और नो। ओके, चलो निकालते हैं कार्ड्स। मेरे पास कार्ड आ चुका है, आंखें खोलो, ठीक है, और देखो रिजल्ट क्या आ रहा है, आपके क्वेश्चन का क्या आंसर है, येस और नो। यहाँ पे है सेवन ऑफ सॉर्ड्स, ठीक है, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है कि धोखा मिलेगा, तकलीफ़ मिलेगी, ठीक है, चीटिंग होगी, तो आप मत करो, जो भी आपके क्वेश्चन है उसके लिए मत जाओ। यहाँ पे जो यही है कि नहीं जाना चाहिए आपको, जो भी आप करना चाह रहे हो, जो भी सोच रहे हो, आपका प्रश्न मैं नहीं जानती कि क्या है, लेकिन उसके बारे में एक बार फिर थिंकिंग कर लो कि क्या करना है, कोई डिसीज़न लेना है, कुछ करना है आपको अपनी लाइफ में, उसके लिए एक बार और सोचो, ठीक है। ट्रस्ट, यहाँ पे ट्रस्ट के लिए मेरे पास कार्ड आया है, जो कि ट्रस्ट करना थोड़ा सा मुझे आ, सही नहीं नज़र आ रहा है, ठीक है, तो ये है। सो ये रही आपकी रीडिंग, मिलते हैं अगली रीडिंग में, बाय बाय।